तो अभी यहां चल रहा है पॉल सीजन, ओक्टूबर का मन्त आ गया है और इसी मन्त में होता है है हैलोईन, वैसे तो हैलोईन 31st of October को है, बट प्रिप्रेशन तो अभी से स्टार्ट हो गई है, लोगों ने अपने घर को डेकोरेट करना स्टार्ट कर दिया है, और मार्केट भ है, यहां है स्टार्ट से हमें हएलोईन के स्टप से फुल है, मैं आप झुछाओं की मेरे नेवर्वूड में दा घर को कासे देकोरेट किया है और मार्केट में क्या क्या मिलता ए हैलोईन से रिलेकेट्ट स्टार्प्स, तो चलिए देखते हैं है यहां हैसे fais colors or lights market में मिलने लगती हैं वैसे यहां भी पूरे market फुल रहते हैं Halloween स्टप से यहां कैसे लोग अपने घरों को decorate करते हैं वो देख के आप amazed रह जाएंगे तो चलिए अभी आपको लेके चलती हूँ market में Halloween का नम सुनते ही सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है pumpkin यह सेम है just like हम इंडिया में नीबू मिर्ची रटकाते हैं घर को नजर से बचाने के लिए यहां के लोग pumpkin में आख नाख बना के उसके अंदर light लगाते हैं और Halloween से पहले अपने घर के सामने hang कर देते हैं so that उनका घर bad spirit से बचा रहे तो Halloween की shopping के लिए हर store में आपको मिलेंगे Halloween related stuffs like Halloween costumes, skeleton धरामने mask और बहुत सारी तरह तरह की चीजे just like हमारे इंडिया में festival decor की चीजे मिलती हैं तो इन सारी चीजों से लोग अपने घर को सजाते हैं और खुद भी scary dress up होते हैं oh my god ये तो बहुत जादा ढरामना है ये सारी Halloween decor की चीजे हैं लोग इससे अपने घरों को सजाते हैं काफी scary और strange है और ये देखिए ये fake vampire blood है यहां के लोग Halloween theme party भी करते हैं तो ये देखिए ये pumpkin वाले plates हैं और ये सारी Halloween decor की चीजे हैं काफी scary हैं बढ़ ठान लोग यहां पे ऐसे ही अपने घरों को सजाते हैं तो ये chocolate और candies का section है Halloween में लोग chocolate से बहुत ज़्यादा खरीते हैं ऐसा एक data है कि more than 50% of chocolates and candies are sold in Halloween festival क्यूंकि शाम को बच्चे जब scary dress up होके बाहर निकलते हैं अपने neighborhood में तो वहां जाके वो happy Halloween wish करते हैं तो लोग उन्हें chocolates और candies देते हैं तो बच्चों को तो इस festival का wait रहता है पुरे साल भर ये हैं Halloween costumes जिसे पैयान के बच्चे स्कूलों में fancy dress में participate करते हैं भी बनते हैं बच्चे लाइक superman, spider-man, batman तो अब चलिए आपको अपने neighborhood में दिखाती हूँ कि कैसे fall और Halloween की preparation है और कैसे कैसे लोगों ने decorations किये हैं तो ये देखिए ये घर के सामने की decorations है वैसे तो Halloween 31st of October को होगा but mid of October से decorations start हो जाती है और लोग घर के सामने pumpkin के अलावा ऐसे भी scary decorations करते हैं यहां के लोग ऐसा मानते हैं कि इस दिन bad spirits आती हैं और वो लोग उसे अपना ही घर समझे और घर के अंदर ना आएं इसलिए ऐसे decorations करते हैं और यहां पर यह लोग lights और lamps भी लगाते हैं शाम को sunset के बाद इसको जला देते हैं तो यह एक वीडियो मैंने sunset के बाद कलिया है और यह देखिए एक decoration दूसरे घर के सामने का है यह यहां के लोगों ने तो पेड़ पर परदे का भूद बना के लटका दिया है जो की हवा चलने पर उड़ भी रहे हैं और काफी डरावने लग रहे हैं कर दो कर दो कर दो दो तो तो देखिए मेरे पीछा जो पेड़ है उसकी पत्तियां कैसे औरेंज और रेड कलर की टर्न हो गई है बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही है यह उसकी एक लीफ है इसको बोलते हैं फॉल कलर तो फॉल सीजन में आपको नेचर में एक अलगी डिफरेंट कलर देखने को मिलता है जो की काफी ब्यूटिफुल लगता है विंटर आने से पहले सारे पेड अपनी पत्तियां गिरा देते हैं यह मेपल ट्री है और यह देखिए सारी पत्तियां यहाँ पे गिरी हुई है यू यह दो अप्सक्राइब अच्छा लगा है तो प्लीज एक लाइक शब्सक्राइब टो मैं चैनल और शेर इस अज़ए पोसब्सक्राइब प्लीज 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 एक शब्सक्राइब